हलो ब्यूटिफुल गर्स कैसी है आप सब और मेरे फामली में जुड़े होए हर इंसान कैसा है जो मेरा वीडियो देख रहा है जरूर कमेंट करके बताइएगा अगर आप भी अपने बढ़ते होई वजन से परिशान है आपको भी PCOS, PCOD, Diabetes या कोई ऐसी घंबीर समस्या है जिससे कि आपका वजन कम होने का नाम नहीं ले रहा और आप बिलकुल निराश हो चुके हैं तो don't worry आज का मेरा ये जादूई नुस्खा आपके बढ़ते होई वजन को बिलकुल कंट्रोल कर देगा वो भी सिरफ एक हफते में आप दो किलो वजन घटा सकते हैं बहुत ही असान सी रेमेडी है और बहुत ही effective है क्या है वो रेमेडी उसको जानने के लिए आपको पहले अपना homework करना होगा तो आपका homework क्या है इस वीडियो को जम कर शेर करना चानल को सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन को प्रेस करते ताइम all notification पर क्लेक करना ताकि जब भी मैं आपके लिए कुछ भैतरीन लेकर आओ तो आप उसको देख सकें और अपनी जिंदिकी को और ख exercise कर रहे हैं तो इसके साथ अगर आप green tea मेरे बताए होस तरीके से बना लेंगे और पी लेंगे तो ये जादू के छड़ी की तरह आपके शरीर से सारे fat को mom की तरह पिगला देगा ये सिरफ मेरे वर्डिंग्स ही नहीं बल्कि proof होगा और ये बहुत अच्छी ब्रिटेन में एक college है वहाँ की study में यानि उन्होंने जब study करी तो उन लोगों ने भी ये चीज प्रूफ करी है कि green tea में ऐसे compound पाए जाते हैं जो आपके बढ़ते हुए वजन को control करते हैं आपके digestion को boost करते हैं तो चलिए जानते हैं कि green tea में ऐसा कौन सा compound होता है green tea में होता है kitchen, kitchen क्या करता है आपके शरीर में जहां भी fat जमा हो गया है उसको खून में घोल कर उर्जाओ में convert करता है यानि आपके शरीर में नया fat जमने नहीं देगा और जो fat जमा है उसको खून में घोल कर साथ में आपकी energy में convert करेगा यानि जो आप पहले बहुत करते थे थका हुआ फील करते थे आपका डाइडेशन बिल्कुल वीक था आपका मेटाबॉलिजम बिल्कुल गिर चुका था तो आपके सारी प्रॉब्लम दूर होके आपका वजन बहुत तेजी से गिरना शुरू हो जाएगा ठीक है अब मैंने आपको स्टार्टिंग में ची सब्सक्राइड ऊचाल देंगे हो या फाहरा खाना अगेग जाएगा तो नियुक्त शासेसे अगेगा तो हमारा शरीर फैल जाएगा, बिल्कुल फैलेगा, आप खुद सोचिए, जब आप रोजाना खा रहे हैं, उसको पचाएंगे नहीं, तो definitely आपका शरीर फैलेगा, ठीक है, तो आपने good babies की तरह exercise जरूर करनी है, और exercise के साथ मेरे बताई हो सरीके से आपको green tea बना कर पीनी है तो चलिए, आप जानते हैं green tea को बनाना कैसे है, इसके लिए आपको बरतन ले लेना है, उसमें 2 glass पानी डालने ना है, जब पानी अच्छा सा खौलने लगे, मतलब गरम होने लगे, तो उसमें आपने आधा चमच दाल चीनी powder का add करना है, ठीक है, दाल चीनी powder जब आप डा ताकि उसमें green tea का असर और दाल चीनी का भरपूर अच्छे से अस्ट्राक्ट उस पानी में आ जाए, उसके बाद आपको gas बंद कर देना है, जानने के बाद आपने उसमें एक lemon squeeze कर लेना है, ठीक है, और उसके बाद उसको चाय की तरह sip-sip करके पीना है, अब जान लेते है इसको पीने का सही समय, खाली पेट कभी भी आपको green tea नहीं पीनी क्योंकि यह आपके पेट में acid बना देती है, तो या तो आप सुभा कोई apple खालीजिए, banana खालीजिए और उसके एक घंटे बाद आप ग्रीन टी पीए, ठीक है, morning में, और उसके आदे घंटे बाद आपने क टेजी से कम होगा, और ये मेरे वर्डिंग नहीं, डेफिनेटली ये ब्रिटेन में एक इपीरियल कॉलेज है, जिन्हों ने रिसर्च करा है, और ये पाया गया है, बहुत लोगों पर रिसर्च की गई, कि जो लोग exercise करते हैं, और उसाथ में green tea पीते हैं, उनका वजन करके, पांच मिनट अच्छ से को खॉलने के बाद कप में डालें, और उस ती बाग को पांच मिनट के लिए उसमें डिप करते रहें, उसके बाद लेमन स्क्वीज करके पी लें, चीक है, वैसे मैं आपको रेक्मेंड करूंगी, कि टी बाग की जगा, अगर आप लूस ग्र 10 रमेडी के साल, बाई, टेक केर, स्टे हिल्दी,